ग्रहों के राजकुमार बुध होने जा रहे बक्री, दो हजार चौबीस शुरू होने से पहले इन राशियों की चमकेगी किस्मत होगा अपार धनला. वैदिक जोतिश अनुसार बुध ग्रह जिससे तीन राशी के जातकों को हर खेत्र में सफलता मिल सकती है. वैदिक जोतिश अनुसार ग्रह समय पर वक्री और मार्गी होते हैं, जिसका प्रभाव मानव जीवन और प्रित्वी पर देखने को मिलता है, साथ ही यह परिवर्तन किसी के लिए सकारात्मक तो किसी के लिए नकारात्मक रहता है. आपको बता दें कि बुध्ग्रह 28 दिसंबर को वक्री अवस्था में व्रिष्चिक राशी में प्रवेश करेंगे. ऐसे में बुध्ग्रह के वक्री होने का प्रभाव सभी राशियों के जातकों पर पड़ेगा. लेकिन तीन राशियां ऐसी हैं, जिनको इस समय आकस्मिक धनलाब और भाग्योदय के योग बन रही हैं. आईए जानते हैं ये भाग्यशाली राशियां कौन सी हैं. पुला राशी आप लोगों के लिए बुध्ग्रह का वरिष्चिक होना लाबकारी साबित हो सकता है, क्योंकि बुध्ग्रह आपकी राशी से धन भाव पर वक्री होने जा रही हैं. इसलिए इस समय आपको आकस्मिक धन की प्राप्ती हो सकती है. साथ ही रुका हुआ पैसा मिल सकता है. वही इस समय आपकी आर्थिक स्थिती में भी सुधार देखने को मिलेगा व्यापारी वर्ग के लोगों के लिए भी यह समय बहतरीन रहने वाला है वही इस समय आपकी वानी में प्रभाव बढ़ेगा जिससे लोग आपसे इंप्रेस होंगे वही बुध ग्रह आपकी राशी से नवम और बारवे भाव के स्वामी है इसलिए इस समय आपको किस्मत का साथ मिलेगा साथ ही धन की सेविंग आप कर पाएंगे वही देश विदेश की यात्राओं के योग बन रही है मकर राशी बुध ग्रह का वरिष्चिक राशी में वक्री होना शुब फलदाई सिध्ध हो सकता है क्योंकि बुध आपकी राशी से इंकम भाव पर वक्री होने जा रही है इसलिए साल दो हजार चौबीस की शुरुवात में आपकी आए में इजाफा होगा साथ ही आय के नए, नए स्त्रोत बनेंगे वही करियर के लिहास से देखा जाए तो आपको इस दोरान अच्छी संतुष्टी प्राप्थ होगी इस राशी के जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें कोई खास डील इस दोरान मिल सकती है साथ ही अगर आपका व्यापार इंपोर्ट और एक पोर्ट से जुड़ा हुआ है तो आपको अच्छा लाब हो सकता है वही इस समय आपको किसी निवेश में लाब हो सकता है साथ ही शेयर, सट्टा और लोटरी में लाब के योग हैं संतान पक्ष से कोई शुग समाचार मिल सकता है कुम्ह राशी साल दो हजार चौबीज की शुरुवात आप लोगों को अनुकूल सिद्ध हो सकती है क्योंकि बुध ग्रह आपकी राशी से कर्म भाव पर वक्री होने जा रही है इसलिए इस समय आपको काम कारोबार में अच्छी सफलता मिल सकती है साथ ही आपकी आजिविका के संसाधनों में बढ़ोतरी हो सकती है वही इस दोरान आपको नई नौकरी भी मिल सकती है कार्यक्षेत्र में भी आपको उच्चस्तर का लाप प्राप्थ होगा साथ ही नौकरी पेशा लोगों के कार्यकरने की शैली में निखार आएगा जिससे आपको जुनियर और सीनियर का साथ मिलेगा वही अगर आप ब्यापारी हैं तो इस समय आपको अच्छा धनलाब हो सकता है कोई नई डील फाइनल हो सकती है